आजकल हार्ट अटैक और कोरोनरी ब्लॉकेट्स की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इसको लेके बहुत सारे लोग हैं जो अपने कोलेस्ट्रॉल को लेके परेशान हैं। और कोलेस्ट्रॉल कम करने के लिए एक दवाई आजकल प्रिस्क्राइब हो रही है, एटोरवास्टेटिन। ये दूसरे भी कई नामों से इसके कई डेरिवेटिव्स आते हैं, कई दूसरे ब्रांड नेम आते हैं और ये प्रिस्क्राइब हो रही है। लेकिन फैक्ट ये है कि ये दवाई हार्ट को ठीक करने की बजाय उसे और उल्टा कमज़ोर कर रही है और स्टेटिन्स का पूरा कारोबार एक बहुत बड़ा Medical Fraud है। तो आज हम यही बात करने वाले हैं कि ये स्टेटिन्स क्या हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम हो रही है। इसके ज़रिए हम थोड़ा ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि फार्मा सेक्टर कैसे ऑपरेट करता है और कोलेस्ट्रॉल और हार्ट अटैक को भी समझेंगे। 1985 में आ, ब्रूथ रॉश नाम के एक केमिस्ट ने एक नया मॉलिक्यूल बनाया, जबकि वो वार्नर लैम्बर्ट कंपनी में काम करते थे। मॉलिक्यूल का नाम था एटोरवास्टेटिन। तो इस पर फिर रिसर्च चलती गई चलती गई और 1994 में जाके इस पर क्लिनिकल ट्रायल हुए। करीब 4444 लोगों पर क्लिनिकल ट्रायल की गई। सारे मरीज़ स्कैंडिनेवियन थे और कंपनी ने दावा किया है कि ये जो दवाई है ये कोलेस्ट्रॉल को कम करती है और हार्ट अटैक की संभावना को भी काफ़ी कम कर देती है। तो ये उस समय की बहुत बड़ी खोज मानी गई और इसने फाइज़र कंपनी, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है फार्मास्यूटिकल सेक्टर में, उसको उसका ध्यान आकर्षित किया और फिर वार्नर लैम्बर्ट और फाइज़र ने कोलेबोरेशन किया कि इसको साथ साथ मार्केट में उतारते हैं। तो 1996 में ये दवाई बाज़ार में उतारी गई और फिर ये दवाई ऐसी चली ऐसी चली कि फाइज़र ने वार्नर लैम्बर्ट को ही खरीद लिया और 14 सालों में फाइज़र ने इससे सवा सौ बिलियन डॉलर कमाए। सवा सौ बिलियन डॉलर समझते हैं आप कितने होते हैं? भारत के पूरे बजट से के आधे से थोड़ा कम। तो इतनी बड़ी रकम फाइज़र ने इससे कमाई और फिर जाके 2011 में इसका पेटेंट एक्सपायर हो गया। तो 2011 में ये जेनेरिक दवाई हो गई और फिर बहुत सारी कंपनियां इसके अलग अलग ब्रांड लेके बाजार में आ गई। 2011 तक थोड़ा टाइम हो गया था, पेटेंट भी एक्सपायर हो गया था, तो फिर धीमे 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 इसके बारे में निगेटिव चीज बातें आना शुरू हुई और ये समझ में आया कि इवन जो पहली जो क्लिनिकल ट्रायल थी उसमें कंपनी ने आ, जो फ़ायदे हैं उनको बढ़ा चढ़ा के दिखाया था और जो नुकसान है उनको दबा दिया था। और ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है क्लिनिकल रिसर्च में, फार्मास्यूटिकल्स में, क्योंकि ये रिसर्च कोई सरकार नहीं करती है, वो कंपनी खुद करती है जिसने दवाई इन्वेंट की है। तो ये डेटा कई दफ़ा एम्बिगुअस होते हैं।
तो 2011 में जेनरिक होने के बाद ये जब आना शुरू हुए तो पता चला है कि ये दवाई तीन बहुत बड़ी गड़बड़ियाँ कर रही है। अब पहली गड़बड़ी ये कि ये दवाई मस्कुलर वीकनेस लाती है, पूरे शरीर की जो नसें हैं, मसल्स हैं, उनको कमज़ोर करती है, कार्डियक मसल्स को मिला के। तो इस तरीके से ये हार्ट को कमज़ोर करती है। और दूसरी गड़बड़ी ये दवाई ये करती है कि ये नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करती है, तो ऐसी चीज़ें जैसे कि मेमोरी कम हो जाना और भी कई तरह की न्यूरो, न्यूरोलॉजिकल और नर्वस प्रॉब्लम होने लगती हैं। और इन दोनों को मिला के मस्कुलर और नर्वस प्रॉब्लम का जो मिला जुला असर दिखता है वो लोगों की के ऊपर इम्पोटेंसी के फॉर्म में दिखा। इसको खाने से बहुत सारे लोग नपुंसक हो गए। और जो तीसरी बड़ी प्रॉब्लम इस दवाई ने की वो ये थी कि इसको खाने से कई लोगों को डायबिटीज़ हो गई। अमेरिका में अकेले तीन हज़ार केस चल रहे हैं कंपनी के ऊपर, उन लोगों ने ये दायर कर रखे हैं जिन्हें खाने से डायबिटीज़ हुई। तो ये तीन बड़ी प्रॉब्लम कर रही है, मस्कुलर वीकनेस करती है, नर्वस सिस्टम को वीक करती है और डायबिटीज़ करती है। तो ये तो रहे इसके नुकसान। अब इसके फ़ायदों की बात कर लेते हैं। तो दावा ये था कि ये कोलेस्ट्रॉल कम करेगी और कोलेस्ट्रॉल कम करने के साथ साथ हार्ट अटैक की संभावना को कम करेगी। आ, लेकिन अभी कोलेस्ट्रॉल और हार्ट अटैक को लेकर कुछ नई चीज़ें सामने आ रही है। वो चीज़ ये सामने आ रही है कि ये ज़रूरी नहीं है कि आपका कोलेस्ट्रॉल सही है तो हार्ट अटैक नहीं आएगा। ऐसे बहुत लोगों को हार्ट अटैक आ रहा है जिनका कोलेस्ट्रॉल सही है। और दूसरी चीज़ ये है कि कोलेस्ट्रॉल और हार्ट अटैक का वैसा कनेक्शन नहीं है जैसा हम समझते हैं। ये इस तरीके से समझिए कि कोलेस्ट्रॉल से हार्ट अटैक आ जाएगा ऐसा नहीं है, बल्कि हाँ अगर कोलेस्ट्रॉल है तो वो एक इंडिकेशन ज़रूर है कि हार्ट अटैक आने की संभावना बनती है। ये ऐसे समझिए कि जैसे अगर किसी को इन्फेक्शन है तो उससे बुखार आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि बुखार है तो इन्फेक्शन हो जाएगा। तो खाली बुखार ट्रीट करने से इन्फेक्शन चला जाएगा ऐसी बात नहीं है। आप इन्फेक्शन ट्रीट करेंगे तो बुखार जाएगा। तो इनका जो कनेक्शन है कोलेस्ट्रॉल का और हार्ट अटैक का, ये पूरा रीडिफाइन हो रहा है। ये ये फ़ायदा भी बड़ा एक क्वेश्चन मार्क में आ गया है। तो ये पता चले थोड़ा टाइम हो गया है, लेकिन फिर भी इनके प्रिस्क्रिप्शन कम नहीं हुए हैं, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां इनमें इन्वॉल्व हैं और डॉक्टरों के लिए एक मोटा कमीशन इन्वॉल्व है। तो दवाई खा के कोलेस्ट्रॉल कम करना बिल्कुल सेंसिबल नहीं है। कोलेस्ट्रॉल कम करना चाहिए, हार्ट को मजबूत करना चाहिए, लेकिन इनका जो रास्ता है वो दवाई खाने से नहीं है। इनका रास्ता होता है कि हमें अपना लाइफ स्टाइल ठीक करना चाहिए। तो ये कोलेस्ट्रॉल कैसे कम होगा, लाइफ स्टाइल में क्या चेंजेस लाने चाहिए, हार्ट अटैक की संभावना कैसे कम होगी, लाइफ स्टाइल में क्या चेंजेस लाने चाहिए, इसकी बात हम करेंगे। इसके लिए एक दो अलग से वीडियो बनाएंगे। तो अगर आपके घर में या आपको डायबिटीज़ है, हार्ट की प्रॉब्लम है, बीपी है या कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, तो आप अपनी सारी दवाइयाँ चेक करें और देखें कि कहीं उसमें स्टेटिन तो नहीं लिखा है, एटोरवास्टेटिन या स्टेटिन वर्ड तो नहीं आया है। तो आप अपने डॉक्टर के पास जाइए और उनसे पूछिए कि क्या ये दवाई खाना ज़रूरी है।